गुड इवनिंग टू आल, मुझे बहुत सारे स्टूरेंट्स के ये मैसेज़िस आ रहे हैं, कॉल जा रहे हैं कि मैं जन्वरी में जो एक्जाम होने हैं, क्या उनकी डेट्स आ चुकी हैं आल्स एक्जाम की, तो मैं इस वीडियो में आपको डेट्स बताऊंगी और साथ- अगर किसी बच्छे को रीडिंग के साथ को रिलेटिड प्रॉब्लम है, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, पीडियेफ अवेलेबल है जितने भी प्रीवियो जो एक्जाम में रीडिंग आ चुकी हैं, और साथ-साथ अगर हम आपकी हल्प कर रहे हैं, तो प्लीज आपका भी फर्स बनता है कि आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजीगा, और अगर किसी को प्रॉबलम है, तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, और साथ-साथ इन्साग्राम पर फॉलो करो, तो फर्स जो डेट्स बनती हैं, जनवरी मनत में वो बनती है, इर जनवरी दो हजार बाई, तो उस दिन जो एक्जाम है, वो है, अकेडमी को जनरल दूनो का, तो डे बनता उस दिन सेटरेड़े, तो मैं ये बताना चाहते हैं, सबसे पहले लिसनिंग के अगर हम बात करें, तो लिसनिंग में आपने मैप और एमसी के उसकी दिये जाते हैं, तो इसलिए आपने इन दोनों चीजों पर जादा वर्क करना है, जिन बचोंने एक्जाम देना आठ जनवरी को, तो नेक्स हम बात करते हैं रीडिंग की, तो जो रीडिंग आएगी वो आएगी मौडरेट लेवल की, मौडरेट का मतलब है कि आपने इसमे फिलप्स आने के चांसी हैं, जिन बचोंने एक्जाम देना और साथ ही साथ लिस्ट ओफ हैडिंग पर आपने अच्छे से ध्यान देना है, क्योंकि वो भी आ सकते हैं, टू फॉ पॉल्स पर ज्यादा चीजों पर ध्यान देना है ऐसी, तो नेक्स हम बात करते हैं राइटि तो ज्यादा टैंशन देने की जुरूरत नहीं है, जिन बचोंने राइटिंग में प्रॉब्लम है, राइटिंग आपको डिफिकल्ट लगती है, तो इतना गबरान की जुरूरत नहीं, बस आपका जो टास्क टू होगा वो अच्छा आएगा, तो टास्क वन जो हो सकता है, थोड़ा complicated आई, ठीक है, बर ज्यादा आपको ये वरी करने की जुरूरत नहीं, आप अच्छे से अपने preparation कीजिएगा, तो हमने overall बताया कि कैसा आएगा exam 8 जनवरी को, जिन बचोंने exam देना वो fill कर सकते हैं, क्योंकि सही आएगा, ज्यादा ओखा नहीं आएगा exam, तो next जो date बनती है January मन्त में, वो बनती है 15 जनवरी, तो 15 जनवरी यानि कि लोड़ी के बाद, festivals के बाद, जो exam आते हैं, वो थोड़े सही होते हैं, मतलब हम ये नहीं बोल सकते कि बहुत ज़्यादा ओखे हों, बहुत ज़्यादा सोखे हों, मतलब सही होंगे, यानि कि सही का मतलब ये है कि इसमें जो reading है, वो थोड़ी सी अप्त होने के chances हैं, reading क्योंकि इसमें blanks आने के कम chances हैं, क्योंकि mostly blanks बच्चों को अच्छे लगते हैं, easy लगते हैं, लेकिन इसमें blanks आने के कम chances हैं, बट इसमें which paragraph contains following information, ये चीज़ें ज़्यादा आ सकते हैं, so इन चीज़ों पर आपने ज़्यादा दियान देना, बाकि yes, no, not, given पर ज़्यादा आप दियान दीजिएगा, जिन बचों ने exam देना 15 जनवरी को, तो next हम बात करते हैं writing की, तो अगर हम writing की बात करें, तो writing में आपने जैसे government के साथ related कोई statement आप से पूछी जा सकती है exam में, और साथ ही साथ ब जो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, technology हो गया, science हो गया, साथ ही साथ कोई jobs, employment के साथ related, ऐसे topics आपको exam में पुछे जा सकते हैं, तो जिन बच्चों ने exam देना 15 जनवरी को, तो वो अपनी preparation जुरूर रखिएगा, और reading पे थोड़ा जादा दियान दीजिएगा, बाक पास वो बनता है, Thursday और Academy का सिर्फ exam है, जनरल वालों को मौका नहीं मिलेगा उस दें exam देने का, तो ये जो exam है, वो है month का third exam, जो month का third exam होता है, वो सोच सकते हैं कि वो थोड़ा सही आता है, इसमें जो reading है, वो सौखी आने के chances है, क्योंकि इसमें Phillips जादा आने के chances हैं, तो स चूज करने होते हैं, कोई भी जो options आते हैं, choose the correct options जो आते हैं उन चीजों पर आपने अच्छे से ध्यान देना, उनकी अच्छे से practice करनी है, तो next अगर हम बात करें listening की, तो listening में जो part 1 आएगा, उसमें Phillips आएगे और one word लिखना होगा, one word से जादा आप नहीं फिल कर सकते है जो भी conditions होते हैं वो ध्यान दे अच्छी से, और साथी साथ आपने इसमें map आने के chances इतने ज़्यादा नहीं हैं, जितने की जो previous exam होगा उसके हैं, so map की हाँ practice करो, बट इतने ज़्यादा chances नहीं हैं, और जो next होंगे MC के उस, जो large MC के उस, उनके chances हैं ज्यादा, तो आपने अच्छे से practice करने हैं इन चीज़ों की, क्योंकि इसमें यह होता है कि थोड़े complicated होते हैं, 2-3 person में conversation चलती होती हैं, और कई बार आपको पता नहीं चलता कि कौन सी चीज, कौन सा option हमने choose करना, so इसलिए आपने अच्छे से ध्यान देना इन चीज़ों पे, और next अगर हम बा बात करें, तो writing के पहले तो मैं यह बताना चाहती हूं कि जो task 1 होगा, थोड़ा सा हम बोल सकती हूं कि थोड़ा complicated हा सकता है, बड़ जो task 2 होगा, वो सही आएगा, pie chart आनके ज्यादा chances बन रहे हैं, जिन बचोंने exam देना, so pie chart के जितने भी आपके पास samples पड़े हैं, वो prepare कर के देखना, और हम अलग से वीडियो भी आपके साथ share करेंगे, जिसमें हम full format आपको बताएंगे, कि listening कैसी आएगी, reading कैसी आएगी, और writing के आपने कौन-कौन से topic prepare करने चाहे, वो task 1 हो, और चाहे वो task 2 हो, so इन चीजों पर आपने अच्छे से द्यान देना, so next अगर बात क करें हम next exam, जो होना, exam January मन्त में वो होना 29th of January 2020, तो उस दिन जो day बनता हमारे पास, तो 29th January को exam है, academic और general का, और day बनता हमारे पास Saturday, तो उस दिन जो exam आएगा, वो आएगा moderate level का, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, academic वालों की, listening के अगर हम बात करें, academic और general दोनों की same होती है, तो सबसे पहले हम listening की बात करते हैं, तो जो listening आएगी, उसमें फिलप्स आने की chances ह पार्ट वन हो या चाहिए वो पार्ट फोर होगा है, वन वर्ड आने की chances है इसमें, बर जो पार्ट फोर होगा, थोड़ा सा फास्ट हो सकता है, तो इसलिए जब भी आप प्रेक्टिस करते हो, तो जो speed होती, playback speed, उसमें options होते हैं, 1.25x, 0.25, तो 1.25x के साथ आप करने की जुरुत है, तो नेक्स हम बात करते हैं, reading की, तो सबसे पहले academic वालों की बात करेंगे, तो इसमें भी जो reading है, वो सही आएगी, मतलब ना ही जदा ओक ही आएगी, ना ही जदा सौक ही आएगी, moderate level आएगा, तो ज़्यादा, अगर usually आपके six bands आ रहे हैं, जा six plus आ रह सकती हैं, और true false not given पे आपने जादा देना अगर जिन बचोन एक्जाम और summary आने के चांसी है, इसमें, तो next अगर हम बात करें, जर्नल वालों की, तो जर्नल वाले बच्चे भी list of headings पे जादा देन, क्योंकि थोड़ी दिक्कत आ सकती है, और जो उनको fill-ups आएगे, वो सकती हैं, तो next module जाने की writing, बात करें, task 1 की, academic वालों के लिए, तो हमारे पास भार आने के chances है, तो so easy आएगा, इसमें ज्यादा प्रॉब्लम आएगे आपको, तो अगर हम बात करें, next जो task 2 है, तो उसमें culture and history के साथ कुछ भी पूछा जा सकता, exam में, तो मैं अलग से आपक topic भी बताऊंगे कि कौन-कौन से prepare करने exam के लिए, तो next अगर हम general वालों की बात करें, task 1 की, तो semi-formal letters आ सकती है, आपको, जैसे कि पिछले exam में आई थी, 3 January में semi-formal letter आई थी आपको, तो semi-formal letter आ सकती है, जिन बचोंने exam देना है, 29 January को, तो next अगर हम बात करें, task 2 की, तो ह हम एक अलग से video बनाएंगे और topic आपको बताएंगे कि कौन-कौन से आपने prepare करने है, like government के साथ, related jobs and employment, so ये topics आपने prepare करने, so overall हमने सारा review बताए दिया, ये आपकी मर्जी है कि आपको कौन से exam सही लगा, तो ये जो मैंने prediction दी है, ये मैंने अपने according दी है, please फिर आप बाद में मत बोलना कि नहीं मैंने ये बोला था, ये मैंने अपने according की है, prediction तो पहले भी जितनी भी predict किया है, मैंने exam वो बिलकुल सही आया, आप पिछली prediction भी देख सकते हो, जब भी आप exam दे के आते हो, तो हर चीज मेरी prediction के according ही आई है, so आपने exam फिल करना, जो भी आपको सही ल कन दो ह colder, जो आपको बतिक नहीं हो जो है, जो किंगा है आपको सही एंगाएर आ प्री जापको में पादार, तक मर्ट को जापको सही उभ्याले म Ende